हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं, क्या जो Day Trading होती है या फिर आप इसे इंट्रा Day Trading के नाम से भी जानते हैं, क्या इससे आपकी Living हो सकती है? आपके जो डेली खर्चे होते हैं या मंथली एक्सपेंसेस होते हैं, क्या इससे कवर किए जा सकते हैं? काफ़ी लोगों के मन में ये सवाल होता है। बहुत सारे लोग इसे फुल टाइम कैरियर बनाना चाहते हैं, वो Day Trading में आना चाहते हैं, इंट्रा Day Trading करना चाहते हैं। वो समय समय पर बहुत सारे जो ट्रेडर्स होते हैं वो उन्हें दिखाते हैं कि उनका एक करोड़ बन गया, दो करोड़ बन गया, या पचास लाख बन गया, या फिर दस लाख बन गया, या दो लाख बन गया। तो इस चीज़ को देखते हुए उनके मन में सवाल आता है कि क्या हम भी डे ट्रेडर बन जाए या इंट्राडे trading करना शुरू कर दे, बाकी सारी चीज़ें छोड़ दे और इसी से ही हमारे खर्चे निकल जाएंगे, बहुत पैसा बन जाएगा। इस तरह के थॉट को लेके मतलब काफ़ी कमेंट आते हैं। तो मैंने सोचा इस क्वेश्चन को पिक कर लेना चाहिए और जिससे सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। तो सबसे पहला सवाल उठता है, क्या Day Trading से Living हो सकती है? इसका जवाब है यस, मगर नो। अब यस भी है, नो भी है। हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, बहुत सारे लोग कर रहे हैं, आप भी कर सकते हो। लेकिन जवाब है इसका नहीं भी। अगर आप कुछ कर रहे हो, आपको एक्सपीरियंस नहीं है, आप तुरंत ही आ जाते हो सब कुछ छोड़ छाड़ के, तो उसके लिए जवाब है नहीं। कुछ और रूल्स भी है इसके लिए जो आज हम डिटेल में डिस्कस करना चाहते हैं। अगर आप भी Day Trading करना चाह रहे हैं या इंट्राडे trading करना चाह रहे हैं और सोच रहे हैं इससे आप अपने खर्चे कवर कर सकते हैं कि नहीं, तो इस video को एंड तक देखिए। और अगर आपकी पसंद का टॉपिक मैंने चुना है तो जल्दी से लाइक बटन प्रेस कर दो और इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा। चलिए video की शुरुआत करते हैं। जो सबसे पहले हम चीज डिस्कस करेंगे, अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि आप जल्दी ही अमीर बन जाओगे, रिच, कि आप Day Trading करोगे और रिच बन जाओगे बहुत जल्दी, ऐसा बिल्कुल भी सोच के Day Trading में नहीं आना है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि हमने तो ऐसे बहुत सारे ट्रेडर देखे हैं जिन्होंने दिखाया कि आज हमारा एक करोड़ का प्रॉफिट हो गया, आज हमारा दो करोड़ का प्रॉफिट हो गया, आज हमारा पचास लाख का प्रॉफिट हो गया, आज हमारा दो लाख का प्रॉफिट हो गया। नॉर्मल नॉर्मल हम दस हजार तो निकाल ही रहे हैं दिन का, या कोई पचास हजार निकाल रहा है। इस तरह की आपको चीजें दिखाई जाती है, बहुत बार दिखाई जाती है, बहुत ट्रेडर्स दिखाते हैं।
ये सच भी होता है, मैं ये नहीं कहता कि वो झूठ दिखा रहे हैं या फिर सही नहीं दिखा रहे हैं, बिल्कुल सच दिखा रहे हैं, लेकिन इसके पीछे एक सच्चाई और होती है। अगर कोई ट्रेडर आपको दिखा रहा है कि उसका एक करोड़ का प्रॉफिट हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका हर रोज एक करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे मौके कभी-कभी मिलते हैं, महीने में मिल गए, साल में मिल गए या छह महीने में मिल गए, और ये अचानक नहीं होता। इसके पीछे उनका छह से सात साल या पांच साल डिपेंड करता है, मतलब एक्सपीरियंस होता है बहुत सारा कि आप आज आके बैठ जाओगे और आज ही आपके एक करोड़ बन जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। या आप आज ही आके बैठ जाएंगे, बहुत ही मिनिमम अमाउंट की बात कर रहा हूँ, टेन थाउजेंड कि आपके बन जाएंगे। अगर आपके आते ही बन गए तो उसे आपको तुक्का मानना है। मतलब इसके लिए आपको एक प्रॉपर रिसर्च चाहिए, प्रॉपर एनालिसिस चाहिए, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस चाहिए। इवन मैं तो आपको ये भी कहूँगा, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग जो आप करते हो वो बहुत ज़्यादा आसान है as compare to intraday trading. अगर इंट्राडे trading में आपका आते ही प्रॉफिट हो रहा है तो वो तुक्के से हो रहा है या लक के कारण हो रहा है, वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। इसके लिए बहुत ज़्यादा आपको एक्सपीरियंस चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, कंट्रोल चाहिए, बहुत सारी चीज़ें चाहिए। तो इसीलिए आपको ये चीज़ें देख के नहीं आना है कि किसी ने आपको इतना प्रॉफिट दिखा दिया और आप तुरंत ही आके सोचोगे कि हमारा भी हो जाएगा। यानी कि मन में ये सोच के नहीं आना है कि आप जल्द ही अमीर बन जाओगे। इसका एक प्रोसेस है, एक तरीका है, अगर आप उसे फॉलो करोगे तो ये चीज़ें हो सकती है, लेकिन साथ में रिस्की भी है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान रख के चलना है। अगला टॉपिक डिस्कस करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं आपको नहीं कह रहा हूँ कि आप इंट्राडे ट्रेडर बनो, तो इसलिए आपके लिए ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन होगा, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन होगा। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले किसी भी तरह का, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो या लॉन्ग टर्म हो, आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। ये बहुत ज़्यादा रिस्की है अगर आपको नॉलेज नहीं है तो। अगर नॉलेज है तो बहुत अच्छी बात है। जो दूसरी चीज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, पहले तो ये समझ में आएगा किसी का प्रॉफिट देख के नहीं आना है, ऐसा प्रॉफिट हर रोज नहीं बनता। क्योंकि कुछ लोग, यहाँ पे मैं एक चीज और डिस्कस करता हूँ, कुछ लोग माइंड में कैलकुलेशन कर लगाने लगे, तो उन्होंने देखा किसी का वन सी आर का प्रॉफिट हो रहा है, तो तुरंत कैलकुलेशन लगाएंगे कि 22 दिन मार्केट ओपन होता है और 22 दिन में यानी कि वन सी आर रोज, तो हमारा तो हो गया 22 करोड़। या कुछ कैलकुलेशन लगाएंगे कि टू सी आर रोज या टेन थाउजेंड रोज और 22 दिन में कितना हो गया। इस तरह की अगर आप कैलकुलेशन लगा रहे हो तो आप गलत लगा रहे हो। ऐसा कोई भी ट्रेडर नहीं है जो हर रोज प्रॉफिट बना रहा हो।
बाईस दिन भले ही मार्केट ओपन हो रहा हो, लॉसेस भी होते हैं, किसी किसी दिन बड़े लॉसेस होते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि हर रोज आपका प्रॉफिट होता जा रहा हो। और अगर है ऐसा है किसी के साथ तो उसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो चुका है, ये समझ के चलना है। समझ गए आप? जो दिखाया जाता है उस चीज़ को देख के नहीं आना है, अपनी स्किल पे काम करना है, अपनी नॉलेज पे काम करना है। वो चीज़ें हम आगे डिस्कस करेंगे क्या है। अब जो दूसरा डिस्कशन हम करने वाले हैं, इसे अगर आप इंट्राडे trading करना चाहते हैं, Day Trading करना चाहते हैं, तो आपको इसे एक बिजनेस की तरह लेना है कि आप एक बिजनेस कर रहे हो और जिस तरीके से कोई भी बिजनेस करता है, आपकी फैमिली में कर रहे होंगे कोई बिजनेस, आपके रिलेटिव्स में कर रहे होंगे, आस पड़ोस में कर रहे होंगे बिजनेस, तो आपने देखा होगा उनका प्रॉपर एक टाइम होता है, एक मनी मैनेजमेंट होता है उनका, उनका रिस्क भी होता है, उनके अंदर उस बिजनेस को करने की स्किल्स भी होती है, उनके अंदर नॉलेज भी होती है, यानी कि काफ़ी रिक्वायरमेंट होती है एक बिजनेस को करने के लिए। ठीक वैसे ही जो ये इंट्राडे trading है, इसके लिए भी आपको चाहिए टाइम चाहिए, आपको प्रॉपर लॉजिक के साथ ट्रेड को प्लान करना पड़ेगा, प्रॉपर रिसर्च करनी पड़ेगी, टाइम देना पड़ेगा अगर आप इसे फुल टाइम करना चाहते हैं। और उसके लिए आपको पैसा भी चाहिएगा, जो आप पोजीशन बना रहे हैं उसके लिए पैसा चाहिए, प्लस आपको पीछे बैकअप के लिए पैसा चाहिए, आपको जो रिस्क मैनेजमेंट आपने डिसाइड किया है उसके लिए पैसा चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पे उस पैसे का रिस्क ले रहे हैं। वो पैसा आपका जीरो भी हो सकता है, जरूरी ये नहीं है कि आपका इंक्रीज ही होगा। आपकी एक गलती, आपने वो कहावत तो सुनी होगी, एक थॉट है कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। तो ठीक वैसे ही जिस दिन आपकी सावधानी हट गई है, जिस दिन आपके अंदर ओवर कॉन्फिडेंट आ गया या आपसे एक गलती हो गई, उसी दिन आप सब कुछ जीरो कर दोगे। और जीरो का मतलब ये नहीं होता है, मान लो आपके पास टेन लाख कैपिटल है और आपका एक दिन टू लाख का लॉस हो गया या थ्री लाख का लॉस हो गया, आप ये कहोगे अभी भी मान लो थ्री लाख का हो गया, आप कहोगे अभी भी सेवन लाख है, पर लेकिन आपके पास एक प्रेशर तो आ गया, और इस प्रेशर में या इस लॉस को रिकवर करने के लिए इस पैसे को भी आदमी खो देता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप जीरो कर देंगे, क्योंकि जब हमारी कैपिटल से पैसा जाने लगता है, मान लो आपके पास टेन लाख की कैपिटल थी, ये आपकी कैपिटल हो गई, आपने इसमें टू लाख का प्रॉफिट बनाया, ये आपका प्रॉफिट हो गया, आपके पास टोटल ट्वेल्व लाख है। ना तो हम इसमें टैक्स इंक्लूड कर रहे हैं, नहीं एक्सचेंज के चार्जेस, हम इसे एक रफली आइडिया लेके चल रहे हैं, एक एग्जाम्पल लो। जब तक आपका इसमें से टू लाख का अगर लॉस हो गया, आपको इतना फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका प्रॉफिट गया, आपके मन में ये रहेगा कि चलो प्रॉफिट गया है कमा लेंगे या वैसे। जे अब आपके पास कितनी कैपिटल बच गई, टेन लाख आपके पास बच गई, और जब इसमें से जाना शुरू हो जाएगा आपका स्ट्रेस बढ़ने लगेगा, आपका अपने आप से कंट्रोल हटने लगेगा, और फिर आप इस पैसे को रिकवर करने के लिए भागोगे। जैसे आपने बहुत सारे वीडियोस में कमेंट भी देखे होंगे कि सर हमारा इतना पैसा डूब गया, कवर रिकवर करवा दो, या क्या करे सर हेल्प कर दो। देखो ऐसा कोई तरीका नहीं है। हेल्प अगर आप चाहते हो तो मैं कहूँगा अपनी नॉलेज को इंक्रीज करो, अपनी स्किल पे काम करो। बेस्ट तरीका अपने पैसे को रिकवर करने का वही है, इसके अलावा कोई बेस्ट तरीका नहीं है पैसे को रिकवर करने का। समझ गए? trading को वहीं रोक दो और वे गलतियाँ ढूंढो जिन गलतियों से आपका लॉस हुआ है, उन पे काम करो। तो समझ गए आपको क्या करना है, टाइम देना पड़ेगा इसे, इसमें आपका मनी चाहिएगा, पैसा चाहिएगा आपको शुरुआत में, आपको रिस्क लेना पड़ेगा, आपको अपनी स्किल्स पे काम करना पड़ेगा, आपको नॉलेज लेनी पड़ेगी उस चीज से रिलेटेड, उस फील्ड से रिलेटेड, आपको अपने आप पे कंट्रोल चाहिएगा, आपको पेशेंस चाहिएगा, काफी चीजों की रिक्वायरमेंट होती है। मैंने यहाँ पे मोटी-मोटी यह चीजें डिस्कस कर दी। मजा आ रहा होगा वीडियो में, आगे भी बहुत लंबी होने वाली है, बेफिक्र रहिए। फिलहाल लाइक बटन प्रेस कर दीजिए। तो अगला जो हम डिस्कशन करने वाले हैं, अब ट्रेडर्स को चाहिए Demat Account. अगर आप इंटरडे trading करना चाहते हैं तो आपको Demat Account चाहिए, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं तब भी आपको Demat Account चाहिए। इन दोनों ही सिचुएशन में आपको ध्यान रखना है आपके पास दो Demat Account होने चाहिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? ताकि आप जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग कर रहे हैं वो आपकी किसी भी तरीके से प्रभावित ना हो, वो आपके सामने ना हो। आप एक अकाउंट में इंटरडे trading कर रहे हैं, अब इसका बेनिफिट क्या होगा? मान लो आप इंटरडे trading से प्रॉफिट कमा रहे हो, मंथ में आपका जो भी प्रॉफिट हो, मान लो आपकी टेन लाख की कैपिटल है, टेन लाख का हम एग्जांपल ले रहे थे, किसी की कमियां ज़्यादा हो सकती है, आप इसी हिसाब से कैलकुलेशन कर लेना, तो आपका टू लाख प्रॉफिट हो गया। तो इस टू लाख का ट्वेंटी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट डिपेंडिंग ऑन आपका रिस्क मैनेजमेंट कैसा है या तरीका कैसा है। मैं तो सजेस्ट करूंगा आप फिफ्टी परसेंट यानी कि वन लाख रुपीस आप इसे लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर दीजिए अपने दूसरे अकाउंट में जाके। क्या होगा, बाई चांस आप अगर टेन लाख कैपिटल को लूज करते हैं, धीरे धीरे जब भी आपका प्रॉफिट होता रहेगा उसका अगर आप हर महीने फिफ्टी परसेंट लॉन्ग टर्म में लगाते रहेंगे तो आपका ये पैसा अलग से स्टोर होता रहेगा। और अगर आप इसे इंक्रीज करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर इंक्रीज नहीं करते तो आप इससे दोबारा से अपनी trading को शुरू कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसे लॉन्ग टर्म में लगाने की क्या जरूरत है, हम इसे अकाउंट में रहने देते हैं। अब इसमें प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम ये होती है, मान लो आपने दो लोट उठाई, आपका प्रॉफिट हो गया, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ गया, आपने बोला कि भाई मैं पांच लोट उठा लेता हूं, आपका फिर प्रॉफिट होगा, आपका और कॉन्फिडेंस आ गया। आप सोचेंगे यार एक बार ही बड़ा प्रॉफिट बनाते हैं, सीधे हम बीस लोट उठा लेते हैं।
समझ रहे हो ना किस तरीके से गड़बड़ होनी शुरू होगी। मतलब आप फिर सारा ही कैपिटल इस्तेमाल करना शुरू कर दोगे स्कोर कॉन्फिडेंट पे। लेकिन जब लॉसेस होंगे, कि ज़्यादा बड़ा लोट है तो ज़्यादा बड़े लॉसेस होंगे, तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो भी प्रॉफिट हो रहा है उसका 50% निकालो और लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर दो। और अगर आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे आपको Upstox का भी लिंक मिल जाएगा और Zerodha का भी लिंक मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, दोनों में जाके अपना अकाउंट ओपन करें। अगर आपके पास पहले से Demat Account है वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है तो जाके आप अपना ओपन कर सकते हैं। इंट्राडे trading के लिए आप Upstox या Zerodha किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अब हम अगले स्टेप पे चलते हैं। अगला स्टेप क्या है? Don't carry forward your position. अब ये बिगनर्स बहुत बड़ी गलती करते हैं। कैरी फॉरवर्ड क्यों नहीं करनी चाहिए, इस पे मैंने अलग से भी वीडियो प्रोवाइड किया, आपको चैनल पे डाली गई है, लेकिन मैंने ये पॉइंट यहाँ पे भी इंक्लूड किया है। क्यों इंक्लूड किया है कि आपकी सारी कैपिटल खा जाता है। जो बिगनर्स होते हैं वो क्या करते हैं, मान लो उन्होंने पोजीशन ली मार्केट में और उनका हो रहा है प्रॉफिट, प्रॉफिट हो रहा है, उन्होंने प्रॉफिट बुक किया। ज्यादातर प्रॉफिट बुक में आदमी प्रॉफिट बुक ही कर लेता है। प्रॉब्लम क्या आती है, लॉस में आती है। अगर आपका लॉस हो रहा है, आपका कैपिटल डिक्रीज हो रहा है, तो आप सोचने लगते हो कि यार चलो इसे कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं, यानी कि कल भी देख लेंगे कल क्या होगा। इस तरीके से आपको कैरी फॉरवर्ड नहीं करना है। कैरी फॉरवर्ड अगर आप करना चाहते हो, गलत नहीं है, बिल्कुल सही है। अगर आपको लगता है कई बार आदमी का प्रॉफिट भी हो रहा होता है तब भी कैरी फॉरवर्ड की जाती है पोजीशन, कई बार लॉस हो रहा होता है तब भी कैरी फॉरवर्ड की जाती है पोजीशन कि अगले दिन प्रॉफिट हो जाए। लेकिन उनके पीछे एक लॉजिक होता है। मान लो मार्केट यहाँ पे चल रहा है, चल रहा है मार्केट, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे हमने सी परचेज कर रखा है, तो यहाँ पे दो सिचुएशन हो सकती है, या तो ब्रेकआउट आएगा या मार्केट गिर जाएगा। और मार्केट यहीं पे रुका हुआ है, हमें नहीं पता कल क्या होगा, लेकिन हमारे पास एक लॉजिक तो है। अगर ब्रेकआउट आएगा तो हम अपनी पोजीशन में बने रहेंगे, लेकिन अगर मार्केट गिरना शुरू होगा, जितना भी प्रॉफिट हो रहा है प्रॉफिट बुक करके निकल लेंगे। या फिर मार्केट के लिए एक रेजिस्टेंस जोन था, यहाँ पे हमने सी पोजीशन बनाई हुई है, मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया और यहाँ पे क्लोजिंग दे दी, तो इसका मतलब ब्रेकआउट मिल रहा है, हमें ये लग रहा है कि मार्केट ऊपर ही जाएगा। अगर ऊपर गया वेल एंड गुड, हम अपनी पोजीशन में बने रहेंगे, लेकिन अगर गिरना शुरू होगा तो हम अपने जो भी हमने स्टॉप लॉस लगाया होगा, मान लो इसी सपोर्ट लेवल के, क्योंकि रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस का जब ब्रेकआउट मिलेगा वो सपोर्ट में बन जाएगा, तो मार्केट हो सकता है यहाँ पे सपोर्ट लेके तब ऊपर जाए, तो हम सपोर्ट के नीचे लगा लेंगे। अगर सपोर्ट लेके ऊपर गया तब भी पोजीशन में बने रहेंगे, अगर ब्रेकडाउन दे दिया हमारा एसएल हिट हो गया, इतना प्रॉफिट हमारे हाथ में आ जाएगा। यानी कि एक प्रॉपर लॉजिक है।
ऐसे ही आप सेलिंग का भी लगा सकते हैं। ये मैंने जस्ट एक एग्जांपल डिस्कस किया है। मैं कहना चाह रहा हूँ कि कैरी फॉरवर्ड करना बिल्कुल भी गलत बात नहीं होती, लेकिन अगर उसके पीछे लॉजिक है तभी वो सही है, नहीं तो वो सही नहीं होता है। आपको इस चीज को ध्यान रखना। अगली बात, जो एसएल है यानी कि स्टॉप लॉस है, बिना स्टॉप लॉस के काम बिल्कुल भी नहीं करना है। भले ही आपका स्टॉप लॉस बार बार हिट हो रहा हो। कुछ लोग क्या कहते हैं कि सर हम जब भी स्टॉप लॉस लगाते हैं हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो उनकी गलती क्या है, उन्हें स्टॉप लॉस लगाना नहीं आ रहा। स्टॉप लॉस लगाना कहाँ चाहिए? देखो स्टॉप लॉस सबका हिट होता है, हमारा भी हिट होता है, किसी भी ट्रेडर का हिट होता है। मान लो अगर उसने पाँच पोजीशन बनाई है तो ऐसी कंडीशन है दो में स्टॉप लॉस हिट हो जाए या एक में स्टॉप लॉस हिट हो जाए या एक में भी ना हिट हो, होता जरूर है, लॉस भी बुक होता है। इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि कोई भी ट्रेडर कभी भी अगर वो कह रहा है कि मैं हंड्रेड परसेंट ही परफेक्ट बना रहा हूँ, मैंने हमेशा ही प्रॉफिट निकाला है, तो वो झूठ बोल रहा है। आपको ये सोच के चलना है। स्टॉप लॉस सबका हिट होता है, लेकिन हम उस गलती को सुधारते हैं कि उस गलती के कारण मतलब हम अपनी एक्यूरेसी कैसे बढ़ाते हैं, जो हमने गलती की उसे सीख के कि भाई ये गलती किस वजह से हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ, क्या हमने सही जगह नहीं लगाया था तरीके से। अब स्टॉप लॉस हमारा काम क्या करता है? अब मान लो जैसे आप 16 का ही एग्जांपल लो, यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी, काफी लोगों ने अपना दिमाग लगाया होगा मार्केट गैप अप ओपन हो गया बाइंग पोजीशन बना लेते हैं। काफी लोगों ने दिमाग लगाया होगा मार्केट गैप अप ओपन हो गया, गैप को फिल करेगा, सेलिंग पोजीशन बना लेते हैं। दोनों ही तरीके से लगाई होगी ना। अब मान लो जिन्होंने सेलिंग पोजीशन बनाई उन्होंने इसके यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा लिया। तरीका तो ये है कि अगर मार्केट के हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगा लो, अगर मार्केट ने हाई का ब्रेकआउट दे दिया तो पॉसिबिलिटी है मार्केट ऊपर चला जाए। तो एक लॉजिक होगा ना कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। अगर हिट हो जाता है तो कोई बात नहीं, एक्सेप्ट करो। लेकिन जो बायर्स है जिन्होंने बाई किया है उन्हें भी तो स्टॉप लॉस लगाना है। स्टॉप लॉस वो कहाँ लगा सकते हैं? या तो मार्केट या तो यहाँ पे इस लेवल पे लगा सकते हैं, यहाँ पे हमें एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है, या मार्केट अगर उनका रिस्क ज़्यादा ही है वहाँ पे लगा सकते हैं जहाँ पे मार्केट गैप को फिल करेगा। पॉसिबिलिटी है मार्केट वहाँ पे सपोर्ट लेके, क्योंकि जब गैप को फिल करता है वहाँ से भी दो कंडीशन बनती है, या तो मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर चला जाएगा या फिर ब्रेकडाउन देके नीचे चला जाएगा। अगर ब्रेकडाउन देके नीचे चला गया तो कम से कम हमारा इतना तो लॉस हुआ, जिन्होंने स्टॉप लॉस नहीं लगाया सोचो उनका कितना लॉस हुआ होगा। वे बैठे रहे होंगे कि चलो यहाँ पे कुछ और क्वांटिटी डाल देते हैं, यहाँ पे कुछ और क्वांटिटी डाल देते हैं, मार्केट ऊपर जाएगा, यहाँ पे कुछ और क्वांटिटी डाल देते हैं, मार्केट ऊपर जाएगा, इसी चक्कर में बैठे रहते हैं। तो इसलिए स्टॉप लॉस लगाना जरूरी है, चाहे वो बार बार हिट हो जाए। और स्टॉप लॉस कैसे लगाना चाहिए, कहाँ लगाना चाहिए, इस पे भी मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड की हुई है, जाइए उसे देखिए, अच्छे तरीके से समझिए। समझ गए आप अच्छे तरीके से? दोस्तों अगर आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं, फ्री में, तो हमने एक Website बनाई है। Website का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाइए और Website पे विजिट कीजिए, वहाँ पे हम आपको आर्टिकल भी प्रोवाइड कराते हैं, इवन फ्री में आपको वीडियोस भी प्रोवाइड की जाती हैं कैंडलस्टिक पैटर्न से रिलेटेड, चार्ट पैटर्न से रिलेटेड, प्राइस एक्शन से रिलेटेड। आपको हमारे दूसरे चैनल का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे भी जाके अपनी, आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा क्या Day Trading से Living हो सकती है, आपको इसका आंसर मिल गया होगा, क्या-क्या गलतियां होती है, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो भी पता चल गया होगा। अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि फ्यूचर में भी मुझे इस तरह के टॉपिक कवर करने चाहिए कि नहीं। ठीक है, फिलहाल इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.